दोस्तार दोस्तो स्वागत थे आपका हमारे यूटूब चैनल में दोस्तो आज हम डेली करंट अफेर के पंदरा अती मातवपुड प्रश्णों का रिवीजन करेंगे तथा उनके जवाब भी बताएंगे दोस्तो प्रश्ण के उर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन है हाल भी में किस देश को दुनिया का सबसे बड़तारा नीलम समोह मिला है नेक्स्ट क्वेस्टन है अल हिमें किस ने लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार समाला है दीपक दास ने लेखा महान नियंत्रक के रूप में कारिभार समाला है तो पेरु देश के नय परदान मंत्री गुईढो बेलीढो बने है हाल ही में बुरुनेई के एरिवान यूसौफ को किस देश के लिए विशेश राजदूख निव्त किया गया है तो में अमार देश का एरिवान यूसौफ को विशेश राजदूख निव्त किया गया है हाल ही में जारी QS Best Student Cities Ranking में कौन सीर्ष पर रहा है तो लंदन देश QS Best Student Cities Ranking में सीर्ष पर रहा है नेक्स्ट क्रेशन है हाल ही में किस राज़े सरकार ने सरकारी स्कूल के छात्रों को ब्यवसाइक पाठ्यक्रमों में 7.5% आरच्छड देने का निड़े लिया है तो तमिलनाडू राज़े सरकार ने सरकारी स्कूल के सभी छात्रों को ब्यवसाइक पाठ्यक्रमों में 7.5% आरच्छड देने का निड़े लिया है हाल ही में ओलम्पिक में हैट्रिक लगाने वाली भारत की पहली मैला हांकी खिलाडी कौन बनी है तो बंदना कटारिया ओलम्पिक में हैट्रिक लगाने वाली भारत की पहली यहांकी खिलाडी मैला बन चुकी है नेक्स्ट क्वेचन है हाल ही में किस राज्य सरकार ने दिव्यांगों के लिए सहजीवम परियोजना लांच किया है नेक्स्ट क्वेचन है हाल ही में किस अंतरिक्ष एजंसी ने यूँटेल सेट कॉएंटम क्रांधिकारी रिप्रोग्रामेबल सेटलाइट लांच किया है नेक्स्ट क्वेचन है हाल ही में न्याय मूर्ती वी एम कनाडे को किस राज का लोकायुक्त नियुक्त किया गया है तो न्याय मूर्ती वी एम कनाडे को महराष्ट राज का लोकायुक्त नियुक्त किया गया है Next question है हाल ही में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने डीजिटल भुकतान के लिए कौन सा कैसलेस और कंटेक्टलेस इंस्ट्रूमेंट लॉंच किया है तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने डिजिटल भुकतान के लिए E-Rupi Cashless और Contactless इंस्ट्रूमेंट लॉंच किया है नेक्स्ट क्वेच्टन है हाल ही में लेपड डायरीज दरोसेट इन इंडिया नामक पूस्तक किसने लिखी है हाल ही में किस देश के सेना प्रमुख ने खुद को परदान मंत्री नियुक्त किया है तो मैमार देश के सेना प्रमुख ने खुद को प्रधानमंतरी नियुक्त किया है